मद्यपिदेश में विधान सबाचुनाव अब बेहद ही नस्दीक आ चुके हैं। गिंती के ही दिन बचे हैं। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि जनता अपने जननायक का 17 नवंबर को चेन करेगी। और मद्यपिदेश में उसे दिन मत्दान होगा जिसके परिणाम 3 दिसंबर को आएंगे। इसके बाद ये साफ हो जाएगा कि आखिरकार मद्यपिदेश में किसकी सरकार परने वाली है। इसी के चलते ही पार्टी के जितने भी स्टार प्रचारक हैं। वे अपने प्रत्याष्टियों के लिए ताबर तोड दोरे कर रहे हैं और ताबर तोड जनसभाएं कर रहे हैं। और उसी के चलते ही आज कोलारस विधान सभा के खतोरा में महेन सिंग यादव के समर्थन में केंद्री उडियन मंत्री जोतुरादिति सिंध्या भी पहुचे और उनके द्वारा एक विशाल जनसभाएं को समभूदित भी किया गया। सिंध्या जी के द्वारा जंता को भारती जंता पार्टी की जनहितकारी और जनहितेशी योचनों से अवगत कराया गया साथ ये बताया गया कि किस प्रकार महेंद सिंग यादव जी को राजनितिक ग्यान प्राप्त हुआ ये बताया गया कि उनका और सिंध्या जी का रिष्टा केवल राजनीती से जुड़ा नहीं है बिलकुल घर परिवाज जैसा है जिसे सुनकर जंता काफी जादा उत्साहित हो ओठी इसी के चलते ही सिंध्या ने ये भी जंता को बताया कि हमेशा ही महेंदर राम सिंग यादव जी जंता के प्रती समर्पित रहते हैं और जंता के लिए हमेशा कारे करने के लिए अग्रसर रहते हैं इस जन सभा में भारे संख्या में लोग मौजूद रहे साथी कई कारे करताओं की भी मौजूद की रही